गतिज ऊर्जा या kinetic energy क्या होती है? जैसे कोई भी वस्तु अगर गतिशील है, जैसे गतिशील मोटरसाइकिल है, जैसे गतिशील ऑटो रिक्शा है, या ऊपर से गिरता हुआ कोई पत्थर है, या बहता हुआ पानी है, बहती हुई हवा है, या जैसे कि ये दौड़ता हुआ खिलाड़ी है, सभी में क्या होती है? गतिज ऊर्जा होती है। तो फिर क्या है ये गतिज ऊर्जा? गतिज ऊर्जा हमने अभी जो उदाहरण देखे या समझे, उससे हमें पता चला कि किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा जो है वो उसकी गति के कारण जो उसमें निहित ऊर्जा होती है उसे कहते हैं गतिज ऊर्जा। मतलब कोई भी वस्तु है तो उसमें जो आ, उसकी गति के कारण जो उसमें ऊर्जा आती है उसे हम कहते हैं गतिज ऊर्जा। आ, अब हम इसका formula देखने जा रहे हैं। तो हम एक बात जरूर समझें, अभी जो उदाहरणों से हमने देखा कि कोई वस्तु अगर किसी निश्चित वेग से गतिशील है, मतलब इस वस्तु की जो गतिज ऊर्जा है वो इस वेग को प्राप्त करने के लिए किए गए कार्य के बराबर होगी। मतलब जो भी कार्य किया जा रहा है वो यहाँ पर ऊर्जा में आ रहा है। तो चलिए इस गतिज ऊर्जा का हम सूत्र निकालते हैं। तो हम यह देख रहे हैं कि मान लीजिए कोई वस्तु है और इस वस्तु का द्रव्यमान कितना है, m है, और इसका प्रारंभिक वेग कितना है, u है। इस वस्तु पर F बल लगाया तो इसका वेग u से कितना हो गया, v हो गया, और ये वस्तु ने s दूरी या s विस्थापन इसका है, मतलब s दूरी इसने तय की है इस, इस निश्चित दिशा के अंदर। तो हमने कहा कि वो माना m द्रव्यमान की एक वस्तु है और वो u वेग से गतिशील है, इस पर एक नियत बल F लगाया और नियत बल F लगाने से क्या हुआ, वो s दूरी तक विस्थापित हो जाती है और इस स्थिति में उसका वेग जो है वो u से कितना हो जाता है, v हो जाता है। तो ऐसे में कितना आपने कार्य किया, तो कार्य की जो डेफिनेशन है उससे हम जानते हैं कि कार्य जो होता है वो होता है बल गुणित बल की दिशा में विस्थापन। तो यहाँ आप देखेंगे कि किया गया कार्य कितना है। तो चलिए देखते हैं हम कि बल कितना है यहाँ पर, तो F बल लगाया है, ठीक है, बल की दिशा में विस्थापन कितना है, S है। तो फिर किया गया कार्य हमारा हो जाएगा W is equal to F S. देखिए आप, ये किया गया कार्य को हम W से व्यक्त कर रहे हैं और बल के लिए हम क्या लिख रहे हैं, F, और विस्थापन के लिए लिख रहे हैं S, ठीक है। तो ये W is equal to हो गया एफ एस। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अब क्या हो रहा है कि जब आपने ये कार्य किया है तो इस कार्य के कारण इसका वेग क्या हो गया, अभी हमने देखा इसका वेग क्या हो गया, u से v हो गया। तो u से इसका वेग बढ़कर कितना हो गया, v हो गया। तो ऐसी परिस्थिति में जो उत्पन्न त्वरण है, जो इस वस्तु में त्वरण उत्पन्न हुआ है वो कितना है, a है, ऐसा हम मान लेते हैं। और वेग कितना हुआ, u से बढ़कर v हुआ है, तो डेफिनेटली इसमें त्वरण आया है और वो त्वरण हम कितना मान रहे हैं, a मान रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताता हूँ तो ये इसका जो सूत्र है वो आसानी से आप सिद्ध कर पाएंगे कि W is equal to जब आपके पास एफ एस आ जाए, मतलब आप कार्य से ही शुरू करना, W is equal to F S मतलब बल गुणित बल की दिशा में विस्थापन। अब आपके दो लक्ष्य आप यहाँ रखिएगा, एक तो आपको यहाँ पर एफ का मान रखना है, एक आपको एस का मान रखना है। अगर ये जैसे ही दो मान आप रख पाए तो आपका सूत्र आ जाएगा। तो एफ के लिए क्या करें, एफ के लिए तो हम जानते हैं कि बल होता है द्रव्यमान और त्वरण का गुणा। तो एफ is equal to आपका क्या हो जाएगा, देखिए द्रव्यमान कितना है, एम है, है ना, वस्तु का द्रव्यमान कितना है, एम है, और वस्तु में उत्पन्न त्वरण कितना आया है, ए, तो एफ is equal to हो गया एम ए। मतलब आपने एफ का मान तो निकाल लिया है रखने के लिए। अब आपको क्या चाहिए, एस चाहिए, है ना। अब एस चाहिए और आपके पास यू है, वी है, तो ध्यान दीजिए कि गति का कौन सा समीकरण आपको एस दे देगा। आपके पास यू और वी दोनों है, तो कौन सा समीकरण लगेगा, गति का तीसरा समीकरण लगेगा। और गति का तीसरा समीकरण क्या है, V square minus U square is equal to two A S. तो यहां से आप ये एस को निकाल लीजिए, एस को निकाल कर आप क्या करेंगे, जब आप एस निकल जाएगा, एफ निकल जाएगा, आप यहां रख दीजिएगा। तो यहां से आपको एस निकालना है गति के तीसरे समीकरण से। क्या होगा, टू ए एस है, V square minus U square, S निकालना होगा तो टू ए कहां चला जाएगा, बटा में चला जाएगा। तो ये एस आ जाएगा आपका V square minus U square upon two A. तो देखिए ये ये बटा में आ गया, तो एस इज इक्वल टू हो गया V square minus U square upon two A. अब देखिए आपके पास सारे मान रेडी है, एफ का मान रेडी है, एस का मान भी रेडी है। देखिए एफ और एस दोनों मान रेडी है, तो ये दोनों मान उठाकर आप कहाँ रख देंगे, समीकरण नंबर एक में रख दीजिए। दो और तीन से एफ और एस के मान समीकरण नंबर एक में रखने पर। तो देखिए अब एक में रखने पर क्या हो जाएगा, चलिए मान पुट करते हैं। तो W is equal to F के प्लेस पर क्या लिखेंगे, एम ए, और एस के प्लेस पर लिखेंगे V square minus U square upon two A. इस समीकरण में मान भरना है एफ और एस के, तो चलिए मान भर दीजिए। तो W is equal to हो जाएगा, देखिए एम ए और ये V square minus U square upon two A, ये एम ए के गुणा में, आप यहाँ पर इसको ब्रैकेट भी लगा सकते हैं, और ऐसे गुणा लगाने के बजाय ब्रैकेट लगाना ज़्यादा बेहतर भी होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए आप इस टाइप से इसको लिख लीजिए, देखिए ए से ए कैंसिल हो गया और ये आपका हो गया एम और V square minus U square upon two हो गया, ठीक है। अब आप यहाँ अगर ध्यान से देख रहे हैं तो अब एक एक नई बात हम यहाँ थोड़ी सी मान लेते हैं कि मान लीजिए कि वस्तु जो है वो विराम अवस्था से चलना शुरू कर रही है, मतलब उसका जो प्रारंभिक वेग है वो कितना है, जीरो है। तो u को अगर आप जीरो मान लेते तो फिर ऐसे में क्या होगा, यहाँ u की जगह जीरो हो जाएगा, है ना। मतलब वस्तु को आपने जो भी बल लगाया वो विराम अवस्था पर लगाया, वस्तु स्थिर थी और आपने उस पर बल लगाया तो उसका वेग जो है वो v हो गया। तो u के प्लेस पर आप जीरो लिख रहे हैं, तो u के प्लेस पर आप जैसे ही जीरो लिखेंगे क्या हो जाएगा, देखिए w is equal to m और ये u के प्लेस पर जीरो हो गया तो ये हो गया v square upon two, तो w is equal to हो गया m v square upon two. तो यहां हम देख रहे हैं कि हम जितना भी कार्य करते हैं वो सारा जो किया गया कार्य है, अब आपने देखा कि कोई भी वस्तु अगर एक निश्चित वेग से गतिशील है, ठीक है, तो मतलब जैसे अब तो ऐसे में आपने क्या देखा कि इस वस्तु की जो गतिज ऊर्जा है, इस वस्तु, इस वो क्या है, इस वेग को प्राप्त करने के लिए किए गए कार्य के क्या आती है, बराबर होती है। तो यहाँ आप जो कार्य है ये डेफिनेटली अब क्या है, ये गतिज ऊर्जा ही है। तो इस वस्तु की गतिज ऊर्जा जो हो जाएगी वो हो जाएगी E K is equal to W, मतलब kinetic energy ई के, और वो किए गए कार्य के क्या होगी, बराबर होगी। तो ऐसे में आपकी जो गतिज ऊर्जा है वो क्या होगी, गतिज ऊर्जा का आपका formula निकल कर आएगा E K is equal to half M V square, ठीक है। और हमने ये बात भी यहाँ समझी कि किया गया कार्य जो है वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। देखिए ये W is equal to M V square minus U square point two से देख सकते हैं कि किया गया कार्य वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर हो रहा है और ये गतिज ऊर्जा का हमारा formula निकल कर आ गया है। धन्यवाद।